Good news for Tata Motors shareholders. तो Tata Motors ने इंडिया पैसेंजर व्हीकल बिजनेस में नंबर टू पोजीशन ले ली है in the month of December 2021। Yes, Hyundai को उन्होंने पीछे छोड़ा है और नंबर टू पोजीशन पे आया है। सो नंबर वन पोजीशन पे है मारुति सुजुकी, जो अपना market share month on month lose करते जा रहे हैं एंड नंबर टू पोजीशन पे अभी आ चुके हैं for the month of December 2021 Tata Motors. तो I think भले ही यहाँ पे सेमीकंडक्टर का शॉर्टेज था, but still I think Tata Motor has done very good job और highest ever monthly sales, highest ever quarterly sales and highest ever calendar year sales 2021 में, मतलब December was the highest ever monthly sales month, October to December 2021 was the highest ever quarterly sales and calendar year 2021 ये अब तक का सबसे बढ़िया ईयर रहा है Tata Motors के लिए। तो जो विजन कंपनी ने यहाँ पे दी हुई थी फॉर पैसेंजर व्हीकल्स की, वहां पे वो अपना मार्केट शेयर वापस गेन करेंगे। I think वो बहुत ही बढ़िया तरीके से फुलफिल होता हुआ नजर आ रहा है। सो Tata Motors ने दिसंबर वाला जो मंथ था उसमें 35,300 यूनिट सेल किए हैं और the best part about this particular month sale is that कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इसमें से अराउंड 5.6% थे। कितने? 5.6%। सो 2255 यूनिट्स इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के उन्होंने सेल किए हैं। तो ये भी पीक था अब तक का इलेक्ट्रिक व्हीकल सेलिंग में। इवन क्वार्टरली जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स उन्होंने सेल किए वो भी 5592 यूनिट सेल किए हैं। तो जहां पे क्वार्टरली में 1.8% इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वो सेल करते थे टोटल मिला के, वहां अभी इस पर्टिकुलर क्वार्टर में आ, या फिर इस पर्टिकुलर मंथ में दिसंबर 2021 में ये पेनिट्रेशन 5.6% तक हुआ है। मतलब टोटल पैसेंजर व्हीकल्स जो सेल किए हैं कंपनी ने उसमें से 5.6% व्हीकल्स आर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, जिसमें नेक्सॉन और टिगोर ये जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के उनके वेरिएंट्स है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं। The company claimed electric vehicle sales also touched 10,000 in in 9 months of FY22, यानी कि अप्रैल 2021 से लेके अब तक, यानी दिसंबर 2021 तक उन्होंने 10,000 से ज्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल सेल किए हैं और 2000 व्हीकल्स पर मंथ का लास्ट मंथ उन्होंने ये एक नया माइलस्टोन भी अचीव यहाँ पे किया है। ये अगर सारे सिनारियोज अगर आप देखोगे तो बहुत ही बढ़िया तरीके से step by step Tata Motors आगे आता हुआ नजर आ रहा है। जो ग्लोरी उन्होंने 2010 के पहले देखी थी पैसेंजर व्हीकल्स में, looks like the good times are coming again. Punch ये जो गाड़ी उन्होंने लॉन्च की है उसको भी बहुत ही बढ़िया रेस्पॉन्स रहा है और अभी ये नंबर टू पोजीशन लेने में मार्केट शेयर के हिसाब से पंच ने भी एक बहुत, बहुत बड़ी जिम्मेदारी यहाँ पे निभाई है। टोटल ईयरली सेल्स की अगर हम बात करते हैं तो 3.31 लाख यूनिट्स उन्होंने सेल किए in the calendar year 2021। Tata Motors ने अब तक का ये हाईएस्ट एवर रहा है। और क्वार्टरली अगर हम बात करते हैं तो ये लास्ट क्वार्टर में 99,000 यूनिट्स उन्होंने सेल किए। कितने? 99,000। मुझे लगता है ये numbers are quite encouraging for Tata Motors shareholders. So definitely electric vehicles में भी पेनिट्रेशन बढ़ रहा है। That's a very big positive for Tata Motors. जो उन्होंने बोला है वो वो करके दिखाने की पूरी तरीके से कोशिश कंपनी की तरफ से हो रही है। तो मैं आशा करता हूं कि आप या आप लोग अगर Tata Motors के शेयर होल्डर हो या फिर इन्वेस्टर हो तो आपको ये अपडेट काफी अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आप लोगों को लगता है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं तो investyadnya.in को विजिट करना मत भूलिएगा and do subscribe to our research products. हम हमारा हार्ट एंड सोल हमारे प्रोडक्ट्स रिसर्च में डालते हैं, तो जरूर investyadnya.in को विजिट करिएगा। इसके रिलेटेड कुछ ऑफर्स वगैरह चाहिए तो हमारे रिलेशनशिप से सेल के नंबर्स हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है, यू कैन कॉन्टैक्ट अस। तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।